Subscribe and press the bell icon on the YouTube app to never miss an update from News Alert.
बेबाक और आक्रामक अंदाज के लिए मशहूर पुर्तगाल के स्टार स्ट्राइकर Cristiano Ronaldo ने गुस्से में एक फैसला लिया और Coca Cola कंपनी को दो सौ तिरानवे अरब रुपए का नुकसान हो गया। घटना हंगरी के खिलाफ पुर्तगाल टीम के यूरो 2020 के मैच से पहले की है। स्टार स्ट्राइकर ने अपने सामने से Coca Cola की दो बोतलें हटा दी और इसे बनाने वाली कंपनी Coca Cola को करीब तीन खरब रुपए की चपत लग गई। Coca Cola 11 देशों में खेले जा रहे Euro cup 2020 का ऑफिशियल स्पॉन्सर है। Coca Cola ने अपनी ब्रांड वैल्यू बढ़ाने के लिए सभी प्रेस कॉन्फ्रेंस में Coke की बोतलों को डिस्पोजल के तौर पर लगाने का फैसला लिया था। हंगरी के खिलाफ मैच से पहले Ronaldo और पुर्तगाल के coach Fernando Santos press conference के लिए पहुँचे तो Coke की दो बोतलें पहले से टेबल पर पड़ी थी। अपने अनुशासित डाइट के लिए मशहूर Ronaldo Coke की बोतलें देखकर गुस्से में आ गए और उन्हें तुरंत हटा दिया। उन्होंने अपने सामने Coca Cola की बोतलें देखकर नाराजगी जाहिर की। Ronaldo ने गुस्से में चिल्लाकर कहा, कोल्ड ड्रिंक नहीं, हमें पानी पीने की आदत डालनी चाहिए। वास्तव में 36 साल के Ronaldo फिट रहने के लिए किसी भी तरह के एरेटेड ड्रिंक से दूर रहते हैं। Ronaldo के इस कदम से Coca Cola कंपनी के खिलाफ माहौल बना और इसका असर कंपनी के शेयरों की कीमत पर पड़ा। एक रिपोर्ट के मुताबिक सोमवार को जब यूरोप में तीन बजे स्टॉक मार्केट खुला तो उस वक्त Coca Cola के एक शेयर की कीमत छप्पन पॉइंट दस अमेरिकी डॉलर थी, लेकिन कुछ ही देर में ये लुढ़क कर पचपन पॉइंट बाईस डॉलर तक आ गया। इससे Coca Cola के बाजार मूल्यांकन में चार बिलियन डॉलर यानी कि दो सौ तिरानवे अरब करोड़ रुपए की कमी आ गई।